नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है global Atomy network team warrior में। दोस्तों दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Atomy के डाटा माइग्रेशन के बारे में। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, Atomy डाटा माइग्रेशन 22 जून से स्टार्ट हो चुका है। तो जो भी डाटा माइग्रेशन की प्रोसेस है उससे पहले कुछ Basic इन्फॉर्मेशन है जो इस छोटे से वीडियो के माध्यम से दोस्तों मैं आपको देना चाहता हूँ, ताकि जितने भी जो एटोमियंस हैं इंडिया में 15 लाख 16 लाख जो भी लोग रजिस्टर्ड हैं अभी तक, आपकी जितनी भी आईडी अभी Atomy में लगी है पिछले दो ढाई साल से जो भी काम चल रहा है, जितने भी लीडर्स हैं उनकी आईडी अभी एज ए कंज्यूमर मेंबर लगी है, ठीक है। और अभी आपकी जो आईडी है वो डाटा माइग्रेशन स्टार्ट हो चुका है, आपको KYC करना है। यहाँ पे KYC करने के पश्चात आपकी जो आईडी है कंज्यूमर मेंबर से Atomy डिस्ट्रीब्यूटर नंबर में कन्वर्ट हो जा रही है, जिसको बोलते हैं हम ADN नंबर। यानी कि आपका जो यूज़र आईडी है अभी वो यूज़ कर रहे हो उसको आप KYC कंप्लीट होने के बाद उसको नाम दिया जाएगा Atomy डिस्ट्रीब्यूटर नंबर, यानी कि ADN number. Okay, next, काफ़ी लोग हैं जो कंफ्यूज हो रहे हैं इसके मामले में। तो Atomy ने हमें दो गाइडलाइन दी है। उस गाइडलाइन पे जाने से पहले मैं आपको Basic चीज़ें बता रहा हूँ। बाईस जून से इसका माइग्रेशन स्टार्ट हो चुका है, Atomy की वेबसाइट पे KYC स्टार्ट हो चुकी है। सेकंड है Atomy India की जो ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों, आपको उसके ऊपर विजिट करना है W W dot Atomy dot com slash I N. और आपको साउथ कोरिया की वेबसाइट और USA की वेबसाइट, किसी भी कंट्री की वेबसाइट अब आपको विजिट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आपको Atomy India की वेबसाइट के ऊपर लॉगिन करना है। एड्रेस आपके सामने स्क्रीन के ऊपर है, Atomy dot com slash I N. Who who का मतलब ये है KYC किसकी होगी? KYC दोस्तों जो इंडिया के रजिस्टर्ड मेंबर हैं उनकी होगी। Indian consumer member who are registered on South Korea website. जितने भी मेंबर हैं अभी तक जो भी Registration प्रक्रिया चल रही थी वो साउथ कोरिया की वेबसाइट पे चल रही थी, और अभी इंडिया की वेबसाइट पे Registration प्रक्रिया KYC कंप्लीट होने के बाद स्टार्ट होगी। तो उससे पहले हमें यहाँ पे KYC कंप्लीट करनी है, ठीक है। नेक्स्ट, जितने भी after successful migration to Atomy India distributors can buy product which entitles them commission generation. तो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जितने भी मेंबर अभी तक Registration हुए हैं Atomy में, वो एज ए कंज्यूमर मेंबर हुए हैं और उनकी आईडी को अभी Atomy डिस्ट्रीब्यूटर नंबर में कन्वर्ट करना है। उसके पश्चात KYC कंप्लीट होने के पश्चात आप लोग Atomy के जो ऑनलाइन शॉपिंग मॉल लॉन्च होगा उस पर आप ऑनलाइन शॉपिंग कर पाओगे अगर आपने KYC कंप्लीट की होगी तो, वरना आप कुछ नहीं कर पाएंगे, बाई वगैरह नहीं होगा। तो सबसे पहले आप अपनी पूरी टीम को बताइए कि KYC सभी कंप्लीट कीजिए, ओके। और उसके बाद जो भी कमीशन जनरेशन का है उसके लिए कंपनी अलग से गाइडलाइन देगी। अभी यहाँ पे कोई भी बैंक डिटेल रिक्वायर्ड नहीं है, कंपनी ने अभी नहीं बोला है। लॉन्चिंग से जस्ट थोड़ा टाइम पहले कंपनी अपडेट करेगी। अभी आप लोगों को पैन कार्ड और आधार कार्ड और जो भी आईडी प्रूफ है वो कंप्लीट करना है, KYC करनी है, ओके।
नेक्स्ट, जो भी डिटेल्स हैं आपकी email ID, mobile number, address, spouse detail, PAN card verification, Aadhaar card और वोटर आईडी, पासपोर्ट, लाइसेंस जो भी है वो सब यहाँ पे करना है। और किस तरीके से करना है, log in with your existing credentials and click on edit my account. Okay, जैसे ही आप अपने यूज़र आईडी से लॉगिन करोगे तो एडिट माई अकाउंट ऊपर टॉप कॉर्नर में, राइट कॉर्नर में दे, दिखाई देगा बिल्कुल, जो स्टेप बाय स्टेप मैं अपने वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे सिर्फ यही बताया गया है कि आपको अपना KYC करना है। तो KYC दोस्तों यहाँ पे दो तरह से होगी। सेकंड देखिए, KYC दो तरीके से होगी यहाँ पे। अब ये इंपॉर्टेंट चीज़ें, ये सारी चीज़ें आपको देखना है, ठीक है। जब आप Registration करो उससे पहले ये Basic इन्फॉर्मेशन आपको जानना बहुत ज़रूरी है ताकि आपका जो KYC अपडेट है बिल्कुल सही तरीके से हो, उसमें कुछ गलत ना हो। ओके, फर्स्ट टॉप में देखिए कंपनी ने जो माइग्रेशन प्रोसेस है वो स्टार्ट कर दिया है, migration steps for auto PAN verification. Okay, जिन लोगों का पैन कार्ड, आधार कार्ड, जिन लोगों ने जो आईडी Registration की थी 14 नवंबर 2019 से पहले, उनके लिए ही है गाइडलाइन। 14 नवंबर 2019 से पहले जितने मेंबर्स ने Atomy ज्वाइन किया था ये गाइडलाइन उनके लिए है, और 14 नवंबर 2019 के बाद से जिसने किया है उनके लिए अलग से गाइडलाइन है, वो मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले जो लोग 14 नवंबर 2019 से पहले जिन्होंने Atomy में Registration किया था उनके लिए है, आपको लॉगिन करना है, राइट साइड टॉप कॉर्नर में एडिट माई अकाउंट पर क्लिक करना है, उसके बाद दो वीडियो देखने हैं आपको। नेक्स्ट, जितने भी टर्म्स एंड कंडीशन है, direct seller agreement, code of ethics, principles, policies and procedures, compensation plan, ये सब कुछ आपको वहाँ पे पढ़ना है एक एक लाइन। उसके बाद आपको नेक्स्ट स्क्रॉल डाउन करना है और कंफर्म पे क्लिक करना है कि आपने सब कुछ पढ़ लिया, चेक कर लिया, और आप Atomy की जितनी भी टर्म्स एंड कंडीशन है उसके साथ आप एग्री करते हो तब आपको कंफर्म करना है। नेक्स्ट, एडिट Basic इन्फॉर्मेशन। अब आप अपने एडिट माई अकाउंट पे क्लिक करोगे तो उसमें Basic इन्फॉर्मेशंस आपके पास आएंगी, तो आप अपना मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हो, ईमेल आईडी चेंज कर सकते हो, और आप अपना पासवर्ड भी चेंज कर सकते हो और गेस्ट पासवर्ड भी चेंज कर सकते हो अगर रिक्वायरमेंट हुई तो आपको कर सकते हैं। और फिर आपको पैन कार्ड वेरिफिकेशन करना है, वहाँ पे जैसे वेरिफिकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो पैन कार्ड आपका वेरीफाई हो जाएगा और आप अपना नाम चेक कर सकते हैं। तो ये सारी Basic इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पे चेक करनी है, आप अपना एड्रेस भी अपडेट कर सकते हो, ठीक है। जैसा कि हम आप एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, आप उसको देखिए। फिर सेकंड एक वीडियो और लेकर के मैं आऊँगा जिसके ऊपर आपको मैं बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप जिन लोगों जो जितने भी लीडर्स हैं उन्होंने 14 नवंबर के बाद आईडी Registration किया, उनका आईडी वेरिफिकेशन KYC किस प्रकार से करना है, ठीक है। तो यहाँ पे पैन वेरिफिकेशन हो गया। उसके बाद है एड्रेस प्रूफ वेरिफिकेशन। इसको जरा ध्यान से सुनिए। एड्रेस प्रूफ वेरिफिकेशन में कंपनी ने ये बोला था कि जिन लोगों के पास आधार कार्ड है और उन्होंने मोबाइल नंबर आधार कार्ड से कनेक्ट कर लिया है तो ऑटो वेरिफिकेशन के तहत कंपनी ने ये एक वीक पहले अनाउंस किया था कि आप सभी लोग अपना आधार कार्ड से मोबाइल नंबर कनेक्ट कीजिए ताकि आपका ऑटो वेरिफिकेशन एक ही दिन में हो जाए। जिस तरीके से पैन कार्ड ऑटो वेरीफाई होता है वैसे ही Aadhaar card, okay, government of India के अकाउंट से by third party. Okay, next.
एड्रेस प्रूफ वेरिफिकेशन के लिए फर्स्ट स्टेप है आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है, राइट साइड पे आधार वेरिफिकेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद सेंड ओटीपी पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ओटीपी सिक्स डिजिट का ओटीपी आपके मोबाइल के अंदर आएगा। वो ओटीपी वहाँ से आपको एटोम उसमें आ, लिखना है और राइट साइड पे ओटीपी वेरिफिकेशन बटन पे क्लिक करना है। तो आपके मोबाइल में जो आधार कार्ड आपका मोबाइल कार्ड से लिंक है तो ओटीपी वेरिफिकेशन के द्वारा आपका आधार कार्ड यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। आपको आधार कार्ड अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत अच्छी बात है। Check your address, city, district and pin code. जब ये आपका आधार कार्ड अपडेट हो जाए उसके बाद आपको आपका एड्रेस चेक करना है, जो आधार कार्ड के ऊपर है वो ही डालना है फ़िलहाल। और इस एड्रेस को आप बाद में अपडेट कर सकते हो दो महीने बाद जब Atomy लॉन्च होंगी। फिलहाल वेरिफिकेशन के लिए आपका जो आधार कार्ड पे जो एड्रेस है वही आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है। और नेक्स्ट मैनुअल वेरिफिकेशन के लिए क्या बोला है कंपनी ने कि अगर आपका आधार कार्ड मोबाइल नंबर से कनेक्ट नहीं है तो आपका आधार कार्ड वेरिफिकेशन नहीं होगा। उसके लिए सेकंड ऑप्शन चूज कर सकते हो, पासपोर्ट चूज कर सकते हो, वोटर आईडी, लाइसेंस चूज कर सकते हो, ठीक है। और उसके बाद आपको इनपुट एड्रेस प्रूफ के डॉक्यूमेंट नंबर आपको लिखने हैं, आधार कार्ड जो वोटर आईडी डाला उसका नंबर लिखना है, या फिर लाइसेंस डाला है तो उसका नंबर लिखना है, या फिर पासपोर्ट नंबर लिखना है। और फ्रंट एंड बैक साइड के जो डॉक्यूमेंट है वो आपको अपलोड करने हैं यहाँ पे, ठीक है। लाइसेंस का, वोटर आईडी का, पासपोर्ट, तीनों में से एक चीज़, ओके, जो भी आपने वेरिफिकेशन में आप लगाना चाहते हो यहाँ पे। Modify address, city, district and pin code as per attached document. जो डॉक्यूमेंट आपने लगाया है उसके हिसाब से आपको एड्रेस डालना है Atomy के एड्रेस बटन, एड्रेस के fill in the blanks column में, ओके। ये बात ध्यान रखनी है। जो लोग आधार कार्ड से ऑटो वेरीफाई करवा रहे हैं तो आपको सेम आधार कार्ड का जो एड्रेस है वो डालना है। अगर आपने वोटर आईडी में जो एड्रेस दिया गया है तो वो डालना है, या ड्राइव लाइसेंस में जो एड्रेस है वो डालना है, या फिर पासपोर्ट में जो एड्रेस दिया गया है वो डालना है। इस चीज़ पर आप कन्फ्यूज ना होइए कोई भी, ठीक है। और नेक्स्ट है स्पाउस डिटेल। अगर जो हस्बैंड ज्वाइन हो चुके हैं अपनी वाइफ की डिटेल यहाँ पे आप ऐड करना चाहते हैं तो आप अपनी वाइफ की डिटेल ऐड कर सकते हैं। नाम आपको ऐड करना है वहाँ पे, पैन कार्ड आपको पैन कार्ड नंबर लिखना है और मोबाइल नंबर लिखना है आपको, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पे ऐड करनी है स्पाउस इन्फॉर्मेशन। तो चार चीज़ें यहाँ पे मैंने बताया। सबसे पहले तो लॉगिन करना है, एडिट माई अकाउंट पे क्लिक करना है, उसके बाद आपको टर्म्स एंड कंडीशंस एग्रीमेंट करना है, code of ethics, policies, procedures, compensation plan. फिर उसके बाद basic information, edit basic information के ऊपर आपको क्लिक करना है, फिर पैन वेरीफाई करना है, आधार कार्ड वेरीफाई करना है, या कोई दूसरा आईडी प्रूफ का डॉक्यूमेंट वेरीफाई करना है, और उसके बाद आपको स्पाउस की इन्फॉर्मेशन डालनी है। तो इस तरीके की चीज़ें आपको जिसकी आईडी 14 नवंबर से पहले रजिस्टर्ड हुई है Atomy के अंदर, तो उन लोगों के लिए ये है, ओके। तो नेक्स्ट मैं आपको बता रहा हूँ जिन लोगों की आईडी 14 नवंबर के बाद लगी है उन लोगों को क्या करना है, तो वो देखिए ज़रा। सबसे पहले ये जो इन्फॉर्मेशन मैं उनके लिए बता रहा हूँ जिन लोगों की आईडी 14 नवंबर 2019 के बाद Registration हुआ, जिनका दिसंबर 2019 में Registration किया है, जनवरी फरवरी मार्च जून तक, 21 जून तक जिन लोगों ने आईडी लगाई है उनको वेरिफिकेशन किस प्रकार से करना है, तो ये जो गाइडलाइन है वो आप पढ़िए, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे यहाँ पे। और इसके ऊपर मैं एक वीडियो भी लेकर के आ रहा हूँ, आप मेरे चैनल के साथ बने रहिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं दोस्तों तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, आपको सारे स्टेप बाय स्टेप Atomy की A to Z information, accurate information मैं अपने चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों के लिए लाता रहूँगा। तो देखिए, जिन लोगों की आईडी 14 नवंबर 2019 के बाद Registration किया है उनके लिए है फर्स्ट स्टेप है, आपको Atomy India की वेबसाइट में लॉगिन करना है, Atomy डॉट कॉम। फिर click my click edit my account पे क्लिक करना है राइट टॉप कॉर्नर में। उसके बाद दो वीडियो देखने हैं। फिर गिव कंसेंट, आपको कंसेंट देना है कि मैं एग्री हूँ Atomy के टर्म्स एंड कंडीशन से, direct seller agreement, code of ethics, principles, policies and procedures, compensation plan. फिर उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी चेक करना है, अगर आप Update करना चाहते हो तो कर सकते हो। फिर आप अपना पासवर्ड भी चेंज कर सकते हो और गेस्ट पासवर्ड भी चेंज कर सकते हो। एडिट Basic इन्फॉर्मेशन में आप जो जो चीज़ें चेक करना चाहते हो या चेंज करना चाहते हो कर सकते हो। उसके बाद 14 नवंबर 2019 के बाद Atomy ने क्या किया था कि पैन कार्ड ऑटो वेरीफाई सभी का किया था, क्योंकि पैन कार्ड के बिना आईडी Registration बंद हो गया था, ठीक है। तो जिसका पैन कार्ड था उसी का आईडी लगा है 14 नवंबर 2019 के बाद। विदाउट पैन कार्ड कोई भी आईडी Atomy में नहीं लगी है 14 नवंबर 2019 के बाद। ओके, अब आपको यहाँ पे आधार कार्ड वेरीफाई करना है। अगर आपका आधार कार्ड मोबाइल नंबर से Link है तो बहुत आसानी से हो जाएगा, नहीं तो आप एड्रेस प्रूफ के लिए दूसरा डॉक्यूमेंट भी यूज़ कर सकते हैं, वोटर आईडी, लाइसेंस और पासपोर्ट। तो यहाँ पे आधार कार्ड वेरिफिकेशन के ऊपर आपको क्लिक करना है। एड्रेस प्रूफ वेरिफिकेशन में इनपुट आधार कार्ड नंबर डालना है, राइट साइड पे आधार वेरिफिकेशन पे क्लिक करना है। फिर सेंड ओटीपी, ओटीपी पे जैसे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल में 6 डिजिट का एक ओटीपी आएगा। फिर राइट साइड में ओटीपी वेरिफिकेशन बटन के जो ब्लैंक्स है फिल इन द ब्लैंक्स उसमें डालना है 6 डिजिट का। फिर उसके बाद आपका address, city, district, pin code, जो भी एड्रेस है वो आपके एड्रेस कॉलम में आपको चेक करना है कि मैच कर रहा है कि नहीं आधार कार्ड से। या फिर मैनुअल वेरिफिकेशन के लिए कंपनी ने ये बोला है कि अगर जिन लोगों का आधार कार्ड मोबाइल नंबर से कनेक्ट नहीं है वो अगर manual verification, address proof verification करना चाहते हैं तो passport, driving licence, voter ID का यूज़ कर सकते हैं। उनको फ्रंट एंड बैक यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा और सेम एड्रेस वहाँ पे लिखना पड़ेगा। ओके, और एड्रेस को मॉडिफाई करना पड़ेगा जो भी आपने ड्राइविंग लाइसेंस में है, पासपोर्ट में, वोटर आईडी में है, और इसमें थोड़ा टाइम लगेगा आपकी वेरिफिकेशन में। ओके, तो लास्ट है स्पाउस इन्फॉर्मेशन। जिस हस्बैंड ज्वाइन है तो वाइफ की डिटेल डाल सकता है, वाइफ ज्वाइन है तो हस्बैंड की आईडी, हस्बैंड का नाम, पैन कार्ड, मोबाइल नंबर आप Update कर सकते हो। आप अपने स्पाउस की डिटेल्स Update कर सकते हो, क्योंकि हस्बैंड और वाइफ की सिर्फ एक ही आईडी लगती है, यहाँ पे डबल आईडी अलाउ नहीं है। तो आप अपने हस्बैंड या वाइफ की डिटेल यहाँ पे डाल सकते हो, कोई भी अगर हस्बैंड ज्वाइन है तो वाइफ की डिटेल डाल सकते हो, वाइफ ज्वाइन है तो हस्बैंड की डिटेल डाल सकते हो। दोनों एक आईडी पे आप काम कर सकते हो as a couple member. Okay, तो आशा करता हूँ दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आपको बिल्कुल पसंद आई होगी जो मैंने आपको बताया है। KYC करने से पहले ये सारी चीज़ें आपको जाननी है और मेरे चैनल से जुड़े रहिए। और इसके बाद मैं स्टेप बाय स्टेप वीडियो लेकर के आ रहा हूँ आपसे। जिन लोगों की आईडी 14 नवंबर 2019 के बाद Registration हुई है उनको क्या करना है वो आप मेरे वीडियो के साथ देखिए। और अभी जल्दबाजी मत कीजिए क्योंकि साइट के ऊपर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, लोड है, तो दो तीन दिन का वेट कीजिए, फिर जैसे ही स्मूथ हो जाएगा सारा काम, साइट भी अच्छी तरीके से काम करेंगे। थोड़ी थोड़ी चीज़ें हो रही हैं अभी दो तीन दिन से मैं सुन रहा हूँ, ठीक है। तो थोड़ा वेट कीजिए, जल्दबाजी मत कीजिए, जल्दबाजी में कोई भी चीज़ें यहाँ पे गलत मत डालिए आप, ठीक है। तो थोड़ा वेट कीजिए, आपके लिए वीडियो लेकर के आए आएंगे हम और उसको देखिए स्टेप बाय स्टेप सही जानकारी आपको मिलेगी, ठीक है। और जो लोग नए हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Atomy की A to Z accurate information, technical information, step by step information आपको Team Warrior के इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी दोस्तों टाइम टू टाइम। और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा अपनी टीम में, ताकि आपकी टीम के सभी लोगों को इसके बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। Thank you very much दोस्तों।